हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर zenflox uti टैबलेट के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम ये बात करते हैं कि zenflox uti टैबलेट किस प्रकार काम करता है। zenflox uti टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है, ऑफ्लॉक्सासिन और फ्लेवोक्सेट, जो मूत्र मार्ग के संक्रमण का इलाज करता है। ऑफ्लॉक्सासिन भी एक एंटीबायोटिक है जो बैक्टीरिया और प्रजनन और बैक्टीरिया को खुद की मरम्मत करने से रोककर उन्हें ख़त्म करता है, और फ्लेवोक्सेट एक एंटी स्पास्मोडिक है। यह ब्लैडर की मांसपेशियों को आराम देकर काम करता है और अक्सर तत्कालिक या अनियंत्रित पेशाब को रोकता है और संबंधित दर्द से राहत दिलाता है। तो फ्रेंड, इस तरह से zenflox uti टैबलेट मूत्रमार्ग के संक्रमण का प्रभावी इलाज करता है। यह माइक्रो ऑर्गेनिज्म के विकास को रोककर संक्रमण का इलाज करता है। यह दवा आमतौर पर आपको जल्द ही बेहतर महसूस कराती है। हालांकि आपको बेहतर महसूस होने के बाद भी सुझाई गई अवधि तक इसे लेना जारी रखना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि सभी बैक्टीरिया मारे जा चुके हैं और इनमें प्रतिरोध विकसित नहीं हुआ है। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। लेकिन अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ते हैं तो आप तुरंत ही डॉक्टर से सलाह लें। जैसे मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, चक्कर आना, सिर दर्द जैसे लक्षण हैं जो बने रहते हैं और समाप्त नहीं होते हैं तो आप इस दवा को बंद करके डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। zenflox uti टैबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि गर्भावस्था के दौरान या फिर स्तनपान कराने वाली महिलाएं या फिर किडनी, लीवर से और हार्ट से जुड़ी कोई बीमारी है तो इस दवा को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और इस बात का भी ध्यान रखें कि मतली से बचने के लिए दवा को पर्याप्त मात्रा में पानी के साथ पूरी तरह निगल लें और हो सके तो भोजन के साथ लें, खाली पेट न लें। यह दवा बैक्टीरिया की आगे की वृद्धि और प्रतिकृति को रोककर काम करता है, जिससे संक्रमण का इलाज होता है। zenflox uti टैबलेट एंटीबायोटिक्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है, जिसका उपयोग मूत्रमार्ग यानी गुर्दे और मूत्राशय के जीवाणु संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है।
ऐसे संक्रमण के कारण होने वाले लक्षण जैसे दर्दनाक पेशाब, मूत्र प्रवाह को नियंत्रित करने में असमर्थता और रात में अत्यधिक पेशाब से राहत दिलाने में यह दवा मदद करती है। मूत्रमार्ग के संक्रमण बैक्टीरिया जैसे सूक्ष्म जीवों के कारण होते हैं और गुर्दे, मूत्राशय और उनके बीच चलने वाली नलियों को प्रभावित कर सकते हैं। यह दवा मूत्राशय की मांसपेशियों को आराम देता है, जिससे बार बार पेशाब आने और अत्यधिक या अनियंत्रित पेशाब को रोकने में मदद मिलती है। इस दवा को लेने के बाद कभी कभी किसे नींद आने जैसा लगता है, इसलिए इसे दवाई को लेकर गाड़ी न चलाएं। साथ ही इस दवा के साथ शराब के सेवन से भी बचना चाहिए, क्योंकि इससे चक्कर आने की संभावना बढ़ सकती है। साथ ही ये भी याद रखें कि यह दवा बच्चों को देने के लिए नहीं है।